Please stand.
दोस्तों, आज का दिन बड़ा कुछ खास होता है, आराम का दिन होता है, अधिकतर जगहों पर छुट्टी होती है और इन छुट्टियों को आदमी चाहता है कि वो रेस्ट करके थोड़ा सा एंजॉय करे, कुछ अलग सी चीज़ें देखे, फिल्म जाए, मूवी जाए बच्चों के साथ और वो सारे काम कर ले जो पिछले 6 दिनों में वो नहीं कर पाता है। करते हैं हम सब लोग, हमारी ज़रूरतें करनी पड़ती हैं एक परिवार के नाते, परिवार में होने के नाते, संयुक्त परिवार में होने के नाते। दोस्तों, मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, मैंने कि संडे को कुछ ऐसा कुछ आपके बीच में लेके आऊं कि जो थोड़ा अलग हो, उसमें पॉलिटिक्स भी हो, सामाजिक दृष्टिकोण भी हो और कुछ आपकी हेल्थ की चिंताएं भी हो। आइडिया तो पता जब चलेगा जब आपका रेस्पॉन्स आएगा, क्योंकि मैं ये प्रार्थना करूंगा आपसे कि अगर ये वाकई में प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको मैं कंटिन्यू कर पाऊंगा। इसको अगर लाइक और शेयर्स अच्छे आए तो संडे को फिर इन्हीं लाइनों पर प्रोग्राम चला करेगा, और नहीं आए तो कोई बात नहीं, बंद कर देंगे, आपको पसंद नहीं आएगा तो। क्योंकि पॉलिटिक्स के अलावा हमारा आपका जुड़ाव एक रिश्ता भी है Social media पर, वो है इंसानियत का रिश्ता, दोस्ती का रिश्ता, एक हिंदुस्तानी का दूसरे हिंदुस्तानी के साथ रिश्ता। दोस्तों, कल जन्माष्टमी है, उसकी पहले से मैं बधाई दे दे रहा हूं आपको। अब दोस्तों, 3 पार्टों में ही मैंने बांटा है। पहला पार्ट है पॉलिटिक्स का, दूसरा पार्ट है हमारा सामाजिक, जैसा कि मैंने बताया, और तीसरा पार्ट है हेल्थ का। चलिए शुरू करते हैं अपने पॉलिटिकल अखाड़े का एजेंडा, अंतरराष्ट्रीय पॉलिटिक्स की न्यूज़ें कैसे हमारे मीडिया पर दिखाई जाती हैं और उनकी वजह से कैसे हमारे देश में फिजा खराब होती है। आज न्यूज़ 18 पर एक खबर चल रही थी कि साहब चीन में जो है दाढ़ी रखने का अधिकार नहीं है, मुसलमानों को नमाज पढ़ने का अधिकार नहीं है और मदरसे जाने का अधिकार नहीं है। शायद आपको पता नहीं है दोस्तों कि चीन में जो है कम्युनिस्ट पार्टी का राज है और वहां पर अब राष्ट्रपति चुनाव भी नहीं होंगे, क्योंकि उन्होंने अपनी मर्जी की चलाने की ठान रखी है। वहां केवल मुसलमानों पर ही नहीं, वहां के नागरिकों पर भी अत्याचार होते हैं। कोई किसान की जमीन ली जाती है और किसान मना करता है तो उसको सीमेंट में सीधा छीन दिया जाता है। किसी को भी उठाओ, किसी को भी गोली मार दो, तानाशाही है वहां पर चीन में, समझ लीजिए। ये खबरें दिखा करके अब भारत यहां भी तानाशाही इंपोज कर देना चाहता है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने आज कहा है कि मैं अनुशासन की बात करता हूं तो लोग मुझे तानाशाह बोलते हैं। अरे अनुशासन में आप अपने भक्तों को रहना तो सिखा दो। आप एक तरफ बोलते हो भैया गालियां देना बहुत गंदी बात होती है, फिर आपका एक मंत्री जो है राहुल गांधी जी को उल्टा सीधा बोल देता है। तो पहले अनुशासन खुद तो सीख लीजिए मोदी साहब, बाद में किसी और को अनुशासन सिखाना। और अनुशासन वो होता है कि जो देश के लोगों को, जिन लोकतंत्र में आपने चुनाव लड़ने के बाद इतने सारे मतों से सहमति के आधार पर प्रधानमंत्री का पद पाया हो, जिसे आप प्रधान सेवक कहते थे, उन लोगों की सहमति के बिना आप पाकिस्तान पहुंच जाते हैं जहां मनमोहन सिंह कभी नहीं गए थे, जिनको आप कमजोर प्रधानमंत्री कहते थे। तो आप तो अपनी बात रहने ही दो, ज्यादा मत बोला करो, मुंह नहीं है आपका बोलने का, ठीक है। 2019 में दिख जाएगा। दूसरी खबर एक बड़ी चलाई जा रही थी, बहुत शानदार तरीके से चलाई गई, रॉबर्ट वाड्रा जी के ऊपर कि साहब उनका मामला ये था वो था। मैं यहां स्पष्ट कर देना चाहूंगा दोस्तों कि रॉबर्ट वाड्रा का मामला 2014 के लोकसभा चुनावों में भी उठा था। वहां भी कहा गया था कि साहब ये घोटाला हुआ है, वो घोटाला हुआ है, लेकिन कोई जांच नहीं हुई, ना उनको जेल में डाला गया। एक बार फिर से ट्विस्ट करने के लिए कि लोग किसी भी तरह से नोटबंदी पे हम फेल हो गए उसको भूल जाए, राफेल का सौदा भूल जाएं, चलो कांग्रेस पे कीचड़ मलते हैं, चलो। और कांग्रेस पे कीचड़ कैसे मिले? राहुल गांधी पे तो यार कुछ लगा नहीं सकते, केस किया हुआ है लेकिन वो भी प्रूव नहीं कर पा रहे, तो चलो अब रॉबर्ट वाड्रा को ले आते हैं, उनको बदनाम करते हैं। तो ये गेम जनता समझ चुकी है। मोदी जी और खट्टर जी ज्यादा चक्कर में मत पड़िए आप, ठीक है, यही आपके लिए सही होगा, जनता जानती है सच क्या है। दोस्तों एक खबर और भी चल रही है जिसको न्यूज़ 18 पर और मोदी मीडिया के द्वारा दिखाया जा रहा है। वो खबर ये चल रही है कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के अस्थि कलश जो हैं अमेज़न पर बेचे जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, ऐसी कोई फेक खबर ना तो कोई कांग्रेस का आदमी डाल सकता है, ना आम आदमी पार्टी का, ना किसी और पार्टी का। ये झूठी खबर और फेक खबरों का जितना भी बवंडर है वो सब भाजपा का IT cell लिए बैठा है। इस तरह की खबरें इसलिए डाली जा रही हैं कि विपक्षी पार्टियों को बदनाम किया जा सके, इसलिए सावधान रहिए दोस्तों। ये प्रोपेगेंडा है इनका दूसरी पार्टियों को बदनाम करने का। अटल जी कांग्रेस के लिए भी उतने ही सम्माननीय हैं जितने आम आदमी पार्टी के लिए या और पार्टियों के लिए। ऐसी चीप पॉलिटिक्स करना इन पार्टियों को नहीं आता है, क्योंकि ये सिद्धांतों की पॉलिटिक्स करते हैं, भले ही गाहे बेगाहे इन पर कोई भी आरोप लगते रहे। तो इसलिए दोस्तों सावधान रहिएगा ऐसी खबरों से। ऐसे पॉलिटिकल एजेंडा अब और आएंगे, अब और बढ़ेंगे, बस इनसे सावधान रहिएगा। बाकी जो हमें पता चलेगा हम आपको बताते रहेंगे। चलिए दोस्तों, ये तो रही आजकल की पॉलिटिकल खबरें, और जिन पर मैं बोलना चाहता था उस पर मैंने अपना एक दृष्टिकोण था वो प्रस्तुत कर दिया आपके सामने। चलिए कुछ सामाजिक आईने की बात करते हैं आपके सामने आज। आपको याद होगा narendra dabholkar हत्याकांड। narendra dabholkar हत्याकांड क्यों हुआ था, किस लिए हुआ था? आपको याद होगा कि सनातन संस्था से जुड़े हुए कुछ लोग उग्रवादी, हिंदू उग्रवादी, मैं उनको उग्रवादी बोलूंगा, चरमपंथी बोलूंगा। अगर मुस्लिम चरमपंथी हो सकते हैं तो हिंदू भी चरमपंथी हो सकते हैं। ये दोनों ही चीजें हमारे हिंदुस्तान के लिए घातक है, सीधे बोलता हूं। पकड़े गए थे महाराष्ट्र में और वहां पर उनके यहां से हथियार बरामद हुए, उन्हीं के सदस्य और सनातन संस्था के सदस्यों पर ही narendra dabholkar और पानसारे साहब की हत्या का, गोविंद पानसारे साहब की हत्या का आरोप लगा था। तो narendra dabholkar की हत्या की क्यों थी, शायद ही मीडिया में पूरी तरह से बताया नहीं, थोड़ा घुमाया फिरा के ये बताया गया कि साहब वो हिंदुओं के खिलाफ लिखते थे। ऐसा नहीं था। narendra dabholkar जी के बारे में जानना है तो ये छोटी सी रिपोर्ट है, उनकी साइट से चुरा के लाया हूं, क्योंकि वो महाराष्ट्र में अंधभक्त या अंधश्रद्धा के खिलाफ उन्मूलन करते हैं। जो ढोंगी साधु जिन चमत्कारों को दिखा करके आपको अपना भक्त बनाते हैं ना, जिनमें खास तौर पे मोदी जी के समर्थक ज्यादा हैं, इसीलिए हम उनको भक्त बोलते हैं कि झूठे चमत्कारों को देख करके वही प्रसन्न हो सकते हैं, झूठे जुमलों को सुनकर के वही प्रसन्न हो सकते हैं। narendra dabholkar जी ने कई किताबें लिखी हैं, उनका जीवन एक खुली किताब रहा है। उन्होंने आस्था और अंधविश्वास के बीच क्या फर्क होता है ये समझाने की कोशिश की है। पहले उनकी करीब 430 या 480 संस्थाएं थी, आज की डेट में 570 संस्थाएं महाराष्ट्र में चल रही है। इन्होंने ही काले जादू पर कानून महाराष्ट्र में पारित कराया था अपनी मुहिम से। इनके ऊपर भी मैं हमेशा कोशिश करूंगा कोई ऐसा वीडियो आपके पास लाऊं जिसमें से नारियल में से देवी मैया की चुनरी निकलती हो, सिंदूर काला हो जाता हो, तो ऐसे कुछ चमत्कार जो ढोंगी महात्मा करते हैं वो कुछ पोल खोली जाएगी आपके सामने। चलिए साहब, तीसरा पहलू है हमारी हेल्थ। हमारी हेल्थ में सबसे ज़्यादा जो हमारे जीवन में महत्व रखता है वो है घर की किचन और आपका फ्रिज। आज के ज़माने में घर की किचन क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अधिकतर जड़ी बूटियां घर के किचन के अंदर ही होती हैं, उनका अच्छी तरह से इस्तेमाल आपको स्वस्थ रख सकता है। इन बरसात के दिनों में ध्यान रखिएगा, किचन में 24 घंटे से ज़्यादा रखी हुई चीज़ें मत खाइएगा। बनी हुई सब्जियां जो आप कुकिंग करते हैं आपके स्वास्थ्य को हानि कर सकते हैं, क्योंकि गैसेस उसमें होते हैं, वो इम्पैक्ट करते हैं, वो आपके बॉडी के अंदर जाएंगे।
आपने भी सुना होगा, जब भी आप ट्रेन में यात्रा करते हैं या बस में यात्रा करते हैं, तो जब आप कोई परेशानी डिस्कस कर रहे होते हैं अपनी बीमारी के बारे में या अपनी घरेलू परेशानी के बारे में, तो आपको उसका उपाय बताने वाले बहुत मिल जाएंगे और साधु बाबा की राय लेने के लिए ताबीज गंडे की और दरगाहों का और पता नहीं कहाँ कहाँ का पता आपको बता देते हैं। तो उनसे बचिए, कर्म में विश्वास कीजिए, क्योंकि भाजपा के जमाने में मीडिया वही काम कर रहा है। सुबह 8 बजे राशिफल बताने एक आदमी बैठ जाता है, एक टोने टोटके बताने आपको बैठ जाता है। उससे क्या होता है, आपके अंदर विश्वास कम होता है, और जब विश्वास कम होता है तो मान लीजिए आप अपने आप को कहीं ना कहीं भूल रहे हैं। हाँ, तो मैं कह रहा था कि जब भी आप यात्रा करते हैं बता देते हैं साहब ये दवाई कर लीजिए, वो दवाई कर लीजिए, ऐसी चीजें बिल्कुल ना करें। शुगर में हमेशा अपना टाइम पर चेकअप कराएं, ब्लड प्रेशर में हमेशा अपना टाइम पर चेकअप कराएं। हाँ, कुछ चीजें हैं, जड़ी बूटियां हैं जो आप अपनाएंगे तो आपके ब्लड प्रेशर को फायदा कर सकते हैं, आपकी शुगर को फायदा कर सकती हैं। शुगर को फायदा और ब्लड प्रेशर को फायदा होगा। आप अपनी बॉडी का काम करने का तरीका बढ़ाइए। कम से कम 1 घंटा की अगर आप बात लेते हैं तो शुगर लेवल भी आपका कम होगा और आपका ब्लड प्रेशर भी कम होगा, तनाव भी कम होगा। नींद कम से कम 8 घंटे की लीजिए, ये बहुत जरूरी है, जो आदतों में बदलाव करने से लानी होगी। चलिए, आज की टिप है मेरी 1 पे। जब हम जल जाते हैं और उसके निशान रह जाते हैं तो उसके लिए घरेलू नुस्खा है कोकोनट ऑयल या गोले का तेल या नारियल कोपड़े का तेल, उसमें कपूर पीस करके मिलाएं और उसकी मालिश करें। कम से कम 15 दिन दाग भी मिट जाएंगे, और यदि जल भी गया है उसके ऊपर लगा दिया है आपने तो उसमें रिलीफ मिल जाएगा, जलन कम होगी। लेकिन याद रखें, जब जल जाए तो पहले बर्फ का पानी खूब डालें उस पर, उसके बाद वो लगा सकते हैं आप। बाकी की टिप्स और भी बहुत सारी दूंगा मैं, जामुन की चीजें और ये सारी चीजें, क्योंकि बाबा रामदेव जो फायदा उठा रहे हैं ना अपने टेक्निकल चीजें चला करके, दवाइयों का ये धंधा जो खोला उन्होंने, तो ऐसी दवाइयां तो मुझे भी पता है, क्योंकि साधु संतों के साथ तो मैं भी रहूं। तो ये सेशन मेरा कैसा लगा आपको जरूर बताइएगा, और मैं चाहूंगा कि संडे को इसी तरह की बातें आप और हमारे बीच हुआ करें। अगर पसंद आई वीडियो तो thank you very much, और नहीं आए तो कोई बात नहीं है, ट्राई करेंगे कोई और सब्जेक्ट। Thank you, जय हिंद दोस्तों।
Press start.